आज मैं आपके लिए होली स्पेशल एक ऐसी मिठाई की रेसिपी लाई हूँ जो 15 मिनट में बनकर तैयार हो जाएगी। बेसिक चीज़ों से हम इसे बनाएंगे और एक बार आपने इसे बना लिया ना तो आपकी होली का जो मज़ा है ना दोस्तों, वो दुगना हो जाएगा।
सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को जरूर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज की रेसिपी को बनाना चलिए हम शुरू करते हैं।
तो आज की रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे एक कढ़ाई में हम ले लेंगे एक बड़ा चम्मच देसी घी। जैसे ही हमारा घी थोड़ा पिघल जाएगा फिर हम इसमें डालेंगे डेढ़ कप सूखे नारियल का बुरादा यानी कि डेसिकेटेड कोकोनट। सात से आठ मिनट तक धीमी आंच पर इस तरह से इसे चलाते हुए हम इसे भुनेंगे। हमें जो इसका कलर है ना वो चेंज नहीं करना, बस इतना भुनेंगे कि इसमें से भीनी भीनी प्यारी प्यारी सी खुशबू आने लगे। उसके बाद हम गैस का फ्लेम यहाँ पर बंद कर देंगे। हम यहाँ पर कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे क्योंकि होली का त्यौहार है तो इस मिठाई को हम काफ़ी रिच बनाएंगे। इसके लिए हमने यहाँ पर डाला है बारीक कटा हुआ काजू, बारीक कटा हुआ बादाम, बारीक कटा हुआ पिस्ता, साथ ही इलायची पाउडर हमने इसमें डाल दिया है। आप अपनी पसंद से जो भी ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो आप वो इसमें डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से एक बार मिक्स करेंगे। इसके फ्लेवर को थोड़ा सा और बढ़ाने के लिए यहाँ पे मैंने खोया ले लिया है यानी कि मावा है। ये एक से डेढ़ कप के करीब ही खोया है। अब हम वो भी इसमें डाल देंगे। साथ ही इसमें हम डालेंगे पाउडर शुगर। तो दोस्तों जो पाउडर शुगर है वो मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाती है। आप बूरा या तगार का भी इस रेसिपी में इस्तेमाल कर सकते हो। मैंने डेढ़ कप यहाँ पर पाउडर शुगर का यूज़ किया है। अगर आपके पास बूरा या तगार नहीं है तो आप यहाँ पर चीनी को मिक्सर जार में डालकर बढ़िया से पीस लीजिए और फिर उसका यहाँ पर इस्तेमाल कीजिए। गैस का फ्लेम यहाँ पर बंद ही है। अब बस हाथों से इन सभी चीज़ों को हम बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और थोड़ी देर में आप देखेंगे दोस्तों हमारी जो स्टफिंग है ना ये बनकर तैयार हो जाएगी। ये जो स्टफिंग है ये गुजिया वाली स्टफिंग है स्पेशली, क्योंकि होली के त्यौहार पर ये स्टफिंग सभी को बहुत पसंद आती है और सभी स्पेशली इसी स्टफिंग को खाने का वेट भी करते हैं। तो हमने यहाँ पर आज मावा रोल्स में यही स्टफिंग यूज़ करनी है। इन सभी चीज़ों को मैंने बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा लग रहा है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसे एक साइड में रख लेते हैं और चलिए अपने ब्रेड मावा रोल्स को बनाना शुरू करते हैं। तो मावा रोल्स को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दूध ले लिया है जो कि रूम टेम्परेचर पे है। यहाँ पर आपको गर्म दूध का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। उसके बाद हम उसमें डालेंगे वाइट ब्रेड स्लाइस। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड स्लाइस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। हाथों से इस तरह से अच्छी तरह दबाएंगे, जितना भी दूध है वो निकल जाना चाहिए और हमारी जो ब्रेड है वो सॉफ्ट हो जाए।
उसके बाद जो हमने स्टफिंग बनाई है, वो एक बड़ा चम्मच भरकर हम बिल्कुल इसके सेंटर में रखेंगे। दोस्तों, याद रखें, बहुत ज़्यादा स्टफिंग आप इसमें भी ना भरें, वरना ये खुल सकते हैं। तो ये देखिए, हमने यहाँ पर क्या किया, एक से डेढ़ बड़ा चम्मच स्टफिंग इसमें भरी और चारों कॉर्नर्स को पकड़ते हुए हम इस तरह से इसे दबाएँगे। जितना भी एक्स्ट्रा दूध है वो सभी निकल जाएगा और फिर हम इसे एक चपटी गोल शेप दे देंगे। हाथों से दबाते जाएँगे ना तो अपने आप ही उस शेप में आ जाएगा। आप दोस्तों देख सकते हैं, हल्का सा प्रेस करते ही ये बड़े आराम से सेट हो गया। तो बस इसी तरह हम सभी को बनाकर रेडी कर लेते हैं। आप देखिए कितना परफेक्ट लग रहा है और बहुत ही आसानी से हमने इसे बनाया। बस आप ध्यान दें कि कहीं से भी ये खुला हुआ ना हो, स्टफिंग ज़्यादा हम ना भरें इसमें। थोड़ी देर रखने के बाद ये ड्राई हो चुके हैं और कितने परफेक्ट लग रहे हैं। तो अब बारी है इन्हें फ्राई करने की। तो एक कढ़ाई में हम चार से पाँच बड़े चम्मच देसी घी ले लेंगे। आप नॉर्मल ऑयल में भी इसे फ्राई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ पर जो घी की क्वांटिटी हो वो भी बहुत ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, चार पाँच बड़े चम्मच काफ़ी रहेंगे। अब जैसे ही हमारा घी थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, हम अपने सभी ब्रेड मावा रोल्स को इसमें रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पर इस तरह से अलटते पलटते हुए दोनों साइड तक क्रिस्पी क्रिस्पी गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए हमें बहुत ज़्यादा तेल या बहुत ज़्यादा घी की कोई ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितना अच्छा सुनहरा रंग आ गया है सभी पे। जब आप देखें कि ये अच्छी तरह से क्रिस्पी हो चुके हैं, फिर हम इन्हें कढ़ाई से बाहर निकाल देंगे। दोस्तों, जो हमारी ब्रेड है उनमें भी घी का फ्लेवर बहुत अच्छा आ गया है। साथ ही अंदर जो हमने स्टफिंग भरी थी वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है और काफ़ी क्रंची सी ये ब्रेड बन चुकी है। साथ ही देखिए इन ब्रेड्स ने घी बिल्कुल भी एब्सॉर्ब नहीं किया है, एक बढ़िया सा फ्लेवर ले आए हैं बस ये। तो बस अब हम इन्हें कढ़ाई से बाहर निकाल लेते हैं और हमारे सभी रोल्स बनकर बिल्कुल रेडी हैं। अब दोस्तों लास्ट स्टेप, हमने एक कढ़ाई में एक कप चीनी और एक कप पानी डाल दिया है। साथ ही मैंने यहाँ पर केसर के कुछ धागे भी डाले हैं जो कि ऑप्शनल है। हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और इसे तब तक कुक करेंगे जब तक चीनी पानी में अच्छी तरह से घुल ना जाए और थोड़ी सी चिपचिपी ना हो जाए। वैसे ये वाला जो स्टेप है ना पूरी तरह से ऑप्शनल है। जो लोग थोड़ा कम मीठा खाना पसंद करते हैं वो ब्रेड को फ्राई करने के बाद बड़े आराम से खा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट होली का त्यौहार है तो थोड़ी मिठास हमें अच्छी लगती है। यहाँ पर हम एक पतली सी चाशनी बनाएँगे। याद रखें हमें कोई तार नहीं बनानी यहाँ पर, बस इतनी हो कि चीनी पानी में घुल जाए और थोड़ी सी चिपचिपी सी लगे। उसी स्टेज पर हमने जो ब्रेड रोल्स बना के रखे हैं वो हम इसके अंदर डालेंगे। हमें इन्हें ज़्यादा देर इसमें बिल्कुल भी नहीं रखना, एक मिनट के लिए हम इसे इसमें रखेंगे और उसके बाद हम इसे बाहर निकाल लेंगे।
एक मिनट के अंदर ही दोस्तों ये जो ब्रेड्स हैं ना, ये चाशनी को काफ़ी अच्छी तरह से एब्सॉर्ब कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए हम इसे बाहर निकाल रहे हैं और अच्छी तरह से जो है ये सॉफ्ट भी हो चुके हैं, चाशनी अंदर तक रच भी जाएगी। सर्व करते वक्त भी आप चाशनी को ऊपर से एक्स्ट्रा डालकर दे सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मेरे सभी प्यारे व्यूअर्स को हैप्पी होली।